हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बढ़िया होंगे। तो आज का हमारे पास Question है case specific sorting of string. GFG का एक मीडियम लेवल का ये Question है। तो इस Question के अंदर हमको एक स्ट्रिंग होगी एस, जिसके अंदर upper letters and lower letters होंगे, ठीक है। हमको उनको क्या करना है, हमको उसमें अपर लेटर्स को एंड लोअर लेटर्स को उनको सॉर्ट करवाना है और जो हमारे पास स्ट्रिंग का ऑर्डर होगा उस पोजीशन पे हमको उस लेटर को रखना है, उसको रिटर्न करना है। लाइक अगर आप एक Example देखो कैसा क्या करना है हमको, तो मेरे पास सपोज करो मेरे पास है लाइक बी डी ए जेड और फिर आ जाता है कुछ हम लिख लेते हैं ई एफ और ए बी, ठीक है। ऐसे करके कुछ हमारे पास स्ट्रिंग है, हमको इसको इस Question को सॉल्व करना है। तो हमको जैसा इन्होंने गिवन दे रखा है कि हमको सॉर्ट करवाने अपर लेटर को एंड लोअर लेटर को सेपरेटली, एंड जहाँ पे आईथ प्लेस पे जो भी ओरिजिनल स्ट्रिंग में है वो अपर कैरेक्टर है तो हमको उसकी जगह अपर रखना है और लोअर है तो हमको उसकी जगह लोअर रखना है। तो अगर हम इसको सॉर्ट करवाते हैं तो सॉर्ट कराने पे क्या आंसर आएगा, ए आएगा, बी डी, ठीक है, ए बी डी, ठीक है, ई और एफ। ये हमारा लोअर वाला सॉर्ट हुआ। इसके बाद अगर हम अपर का करवाते हैं तो सॉर्टिंग क्या होती है, ए बी जेड, ठीक है। अब अगर हम इसमें आंसर लिखते हैं जैसा इन्होंने बताया, बी क्या है हमारा लोअर पोजीशन है, तो लोअर पोजीशन पे हमारे पास क्या है, ए, तो हम यहाँ पे ए लिखेंगे। फिर क्या है हमारे पास डी, डी क्या है लोअर है, तो हम उसकी जगह बी को लिखेंगे, ठीक है। लाइक यहाँ पे हमारे पास ए आ रहा है, ए हमारे पास लोअर है तो हम उसकी जगह लोअर पोजीशन को लिखेंगे डी, ठीक है। फिर देन हमारे पास जेड है, ये क्या है कैपिटल है, तो इसकी जगह हम किसको लिखेंगे, ए को लिखेंगे, ठीक है। फिर हमारे पास ई आया, ई क्या है स्मॉल है, देन हमारे पास डी तक तो हो गया था, ई बचता है तो हम यहाँ पे ई को लिखेंगे। देन फिर एफ अगेन हमारे पास स्मॉल है तो हम स्मॉल को लिखेंगे। फिर लाइक हमारे पास ए क्या है कैपिटल है, तो हमारे पास जब ये ए हमने यहाँ पे ऑलरेडी लिख चुका था तो हमारा पॉइंटर यहाँ पे होगा, तो हम इसको लिखेंगे बी को, ठीक है। अगेन हमारे पास बी आता है, बी क्या कैपिटल है, तो हमारे पास जो नेक्स्ट कैपिटल होगा हम उसको लिखेंगे, तो ये जेड आएगा, तो ये हमारा आंसर होगा, ठीक है। ऐसा हमको कुछ करना है। तो चलते हैं हम इसके एक Example को देखते हैं, ठीक है। Example में हमारे पास गिवन है D E L, sorry F है ये, डी एफ, ठीक है, आर, आर के बाद है टी, टी के बाद है S, E R, E R के बाद आ रहा है एस यू एक्स आई, ठीक है। तो फर्स्ट अगर हम इसमें शॉर्ट को दे करवाते हैं स्मॉल वाले को, तो डी ई, ठीक है, डी ई के बाद ये एक और ई है यहाँ पे, ई एफ होता है, फिर हमारे पास आर आता है, फिर एस आता है, ठीक है। उसके बाद अगर कैपिटल को देखो तो कैपिटल में सबसे छो-, सबसे छोटा क्या है, आई है, आई के बाद क्या बचता है, R S T U X, ठीक है, ये होगा। अब इसमें लिखते हैं हम सबसे स्मॉल, सबसे फर्स्ट में क्या है, डी स्मॉल है तो स्मॉल का फर्स्ट कैरेक्टर वो क्या है हमारे पास, डी खुद ही है। उसके बाद ई स्मॉल है तो ई अगेन ये वाला कैरेक्टर ई, फिर स्मॉल एफ है तो एफ की जगह क्या है हमारे पास स्मॉल में नेक्स्ट क्या है, ई है तो ई को राइट करो। फिर आता है कैपिटल का आर, मतलब कैपिटल है, कैपिटल का फर्स्ट लेटर क्या है, आई, ठीक है, आई हो जाएगा। फिर उसके बाद क्या है हमारे पास, टी, टी क्या है, कैपिटल है तो इसकी जगह आर आएगा, उसकी जगह फिर एस आएगा, ठीक है, ठीक है, ये हमारे पास ये हो गया। अब उसके बाद अगर हम देखते हैं वापस क्या आया, ई आया, ई क्या है हमारे पास, स्मॉल है, स्मॉल में हमारे पास क्या बच रहा था, एफ, तो हम यहाँ पे लिख देंगे एफ। उसके बाद स्मॉल का कैरेक्टर है आर, तो नेक्स्ट क्या होगा, आर होगा, फिर नेक्स्ट क्या होगा, एस होगा, फिर कैपिटल का क्या बचता है हमारे पास, यू बचता है, और हमने यहाँ एस तक हम लिख चुके थे तो हमारे पास जो टी है, टी वाले पे होगा, ठीक है, टी, फिर उसके बाद एक्स आता है, ये मतलब सॉरी एक्स है, कैपिटल है, तो नेक्स्ट क्या है हमारे पास यू, तो हम यू को लिखेंगे। फिर नेक्स्ट क्या होता है जेड, तो हम उसकी जगह आई, सॉरी आई है हमारे पास, तो आई की जगह क्या आएगा, जेड आएगा, एक्स, हाँ, एक्स आएगा, ठीक है। तो ये हमारा आंसर होगा, आप देख सकते हैं, ठीक है, ये आंसर है, ठीक है। तो अब इसको हम कोड में कन्वर्ट करेंगे। आई थिंक आपको अप्रोच का आइडिया लग गया होगा, ठीक है। या हम फर्स्ट में म-, इस लोअर वाले को मैनेज कर लें, देन अपर वाले को मैनेज कर लें, और फिर हम एक पॉइंटर लगा सकते हैं। एक अप्रोच ये हो सकती है। अगर आपको आइडिया होगा कि एसिक वैल्यू क्या होती है, ए एस सिक वैल्यू, हम इसके बेसिस पे भी इसको अरेंज कर सकते हैं। लाइक हमको पता है कि जो कैपिटल ए है इसकी होती है 65, ठीक है, और जेड की जो वैल्यू होगी वो 65 प्लस 26 कुछ होगी, और स्मॉल की आती है वो होती है ninety seven to, ninety seven plus twenty six. तो क्या हम इस बेसिक्स पे इसको अरेंज कर लें, देन हम लोअर एंड अपर के उसमें उसको, अ, ऐड कर देते हैं, ठीक है। लाइक सपोज करो मैं इसको ऑर्डर करूँगा तो लाइक मेरे पास ये चलेगा, जिसमें सबसे पहले क्या आएगा, कैपिटल लेटर्स आ जाएंगे I R S T U X, ठीक है। उसके बाद आएंगे small D E E F, F के बाद आएगा मेरे पास आर एस, ठीक है। ये ऑर्डर होगा, ठीक है। इस ऑर्डर का मैं इसको सॉर्ट कराऊंगा तो ये ऐसी स्ट्रिंग बनेगी। क्या मैं इसके अंदर फर्स्ट में ये अप-, अपर या लोअर फाइंड कर लूँ कि मेरे पास लोअर कहाँ से चालू हो रहा है, ये पोजीशन लोअर है, मैं लोअर नंबर निकाल लूँ। उसके बाद मैं इस आई को पहले, मतलब अब इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, अब मैं इसको रन करता हूँ डी वाली प्लेस पे, तो मुझे इस डी को रखना है, ठीक है, डी कंप्लीट हो गया। उसके बाद मेरे पास यहाँ पे ई है तो ई वाली को रख लिया, फिर एफ, एफ आया तो इसमें रख लिया स्मॉल में, फिर कैपिटल आएगा तो इस पोजीशन से चलाता हूँ, ठीक है। ऐसे करके हम आंसर को निकालेंगे। तो चलिए लिखते हैं इसका कोड। तो चलिए लिखते हैं अपन इसका कोड। तो फर्स्ट में हम यहाँ पे क्या करते हैं, जो हमारे जो स्ट्रिंग थे उसको हम किस में कन्वर्ट कर लेते हैं, कैरेक्टर एरे में, ठीक है। तो क्रिएट करते हैं C H, S T R dot to कैरेक्टर एरे। तो मेरी स्ट्रिंग क्या हो गई, कैरेक्टर एरे में कन्वर्ट हो गई। अब मैं क्या कर लेता हूँ, इसको सॉर्ट करवा लेता हूँ, अपर एंड देन लोअर, ठीक है। arrays डॉट सॉर्ट, ठीक है, सी एच मेरा सॉर्ट हो गया। अब मुझे दो पॉइंटर चाहिएंगे, I N T lower is equal to zero and upper जो होगा वो भी क्या होगा, ज़ीरो होगा। अब मुझे ये पता है कि मेरी जो इसके अंदर जो सॉर्ट हुआ है तो फर्स्ट में अपर है देन लोअर है, तो क्या मैं लोअर वाले इंडेक्स को निकाल लेता हूँ कहाँ से लोअर स्टार्ट हो रहा है। तो एक वाइल लूप लगाता हूँ, अगर मेरे पास सारे के सारे अगर इसमें अपर है, ठीक है, तो इसकी लेंथ होगी सी एच डॉट लेंथ, ठीक है। अगर इसके अंदर इफ़ अगर मेरा जो सी एच डॉट लोअर पे जब भी मुझे कोई भी लो छोटा ए मिलता, मतलब लोअर केस मिले, उस केस में इस लूप को क्या कर देगा, ब्रेक कर दे, अदरवाइज लोअर की वैल्यू को इंक्रीज कर दे, लोअर प्लस प्लस, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या कर लेते हैं, हमारे पास लोअर एंड अपर पोजीशन आ गई, कहाँ से चालू हो रहा है, तो हम क्या करते हैं, एक आंसर करके हमारे उसमें बनाते हैं जो हमारे कैरेक्टर के अंदर हो गए आंसर, इसकी साइज़ होगी हमारी जो स्ट्रिंग की साइज़ थी, new character array C H dot length, ठीक है। अब इसके बाद हम एक फॉर लूप लगा लेते हैं, I N T I equal to zero, I goes to मेरा S T R dot length, ठीक है, और आई प्लस प्लस। अब इसके बाद मैं चेक करूँगा कि मेरे जो आई पोजीशन पे कैरेक्टर है वो अपर है या लोअर है। तो इफ़ अगर S T R dot character at I is less than small A है, इट मीन्स क्या है, वो अपर कैरेक्टर है, ठीक है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, आंसर डॉट आई के अंदर ऐड करना पड़ेगा किसको, अपर कैरेक्टर वाली वैल्यू को। तो मैं क्या करूँगा, जो मेरा सी एच डॉट जो मेरा अपर है उसकी वाली पोजीशन को मैं इसमें ऐड कर दूंगा, ठीक है। इनिशियली क्या थी, वो ज़ीरो थी, ठीक है, यहाँ पर मैं ऐड होगी, फिर क्या हो जाएगी, उसकी इंक्रीज़ हो जाएगी पोजीशन, ठीक है। और जिसका एल्स केस होगा उसके अंदर क्या होगा, एल्स केस होगा, वो होगा हमारा लोअर केस, ठीक है। तो answer dot I equal to C H, यहाँ पे हो जाएगा हमारा लोअर प्लस प्लस, ठीक। तो इन लास्ट हमारी वो जो स्ट्रिंग थी, मतलब जो हमारा आंसर एरे था, वो अपर एंड लोअर के अंदर सॉर्ट हो चुका है। अब मुझे क्या करना है, इसको रिटर्न करना है, किस फॉर्म में करना है, स्ट्रिंग के फॉर्म में करना है। तो मैं यहाँ पे रिटर्न करूँगा न्यू स्ट्रिंग और इसके अंदर मैं पास कर दूंगा हमारे आंसर वाले एरे को, ठीक है। तो यहाँ लगाते हैं सेमी कॉलन, करते हैं इसको रन, तो कंपाइल एंड रन।
ठीक है, हमारे कोई सिंटेक्स एरर तो नहीं है इसके अंदर, करते हैं इसको सबमिट। ठीक है, हमारा कोड सक्सेसफुल सबमिट भी हो गया। तो अगर हम इसकी time complexity and space complexity की बात करते हैं तो अगर आप हमारे कोड को देखो, ठीक है, तो ये वाला जो पार्ट है हमारा जो वाइल लूप लगा है ये कहाँ तक चलेगा, जब तक उसको लोअर नहीं मिल जाए, मीन्स कि ओ एन ही मान लेते हैं अपन इसकी भी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को, ठीक है। उसके बाद हम ये वाला लूप भी हमारा कहाँ तक चलेगा, ओ एन तक चलेगा। अगर इनको ऐड करते हैं तो क्या टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बन जाएगी, O N plus O N is equal to O two N, ठीक है। आगे क्या आ रहा है, कांस्टेंट आ रहा है, तो कांस्टेंट को हम रिमूव कर सकते हैं, तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो जाएगी, ओ एन, ठीक है। ये हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो गई। अगर हम एज एन स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करते हैं तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी में हमने क्या किया, एक कैरेक्टर एरे क्रिएट किया, ठीक है, एक आंसर एरे क्रिएट किया, तो इन दोनों की टाइम कॉम्प्लेक्स स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, वो भी ओ एन होगी, ठीक है, इधर भी ओ एन होगी, तो हम इन दोनों का समेशन करवाएंगे तो क्या आएगा, इसमें भी आएगा टू ओ एन, तो हमारी जो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी वो भी क्या हो जाएगी, O N. Time and space complexity दोनों सेम होगी। तो आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही, फिर मिलते किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।